नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे BloHybridApp का जो तेरहवां वर्जन है। तेरहवां वर्जन आ गया, अब लगभग सभी ने अपना कार्य पूर्ण कर लिया और अब एक सामान्य सी समस्या ये आ रही है कि जैसे किसी भी मतदान केंद्र पर कुछ ऐसे मतदाता भी होते हैं या तो जिनकी मृत्यु हो गई हो या फिर वो मतदाता किसी अन्य स्थान पर जाकर बस गए हैं, तो उनको लेकर आज हम बात करेंगे कि वास्तव में उनका एक सही समाधान क्या हो सकता है, उसके लिए हम क्या करें जिससे कि हमें हमारा जो वोटर्स वेरिफिकेशन है वो भी हंड्रेड परसेंट हो जाए और इसके अलावा अगर मतलब हम ये भी बता सकें कि हमने वो कार्य पूर्णता के साथ कर दिया है। तो इसके लिए आपको एक बात बताना चाहूँगा, क्योंकि एन वी एस पी पोर्टल पर अगर आप कार्य करते हो या फिर वोटर्स हेल्पलाइन के माध्यम से अगर आप काम करते हो तो वहाँ पर आपको एक सुविधा मिलती है कि आप सात नंबर फॉर्म आसानी से भर सकते हो, जिससे कि आपकी मतदाता सूची से वो नाम गायब हो जाता है कुछ समय के पश्चात। और अगर आप केवल और केवल BloHybridApp के माध्यम से ही कार्य कर रहे हो तो जैसे दो कंडीशंस होती है। अब एक तो कंडीशन है कि कुछ ऐसे मतदाता है जो उस स्थान पर अब नहीं रह रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है कि उस व्यक्ति को आप वेरिफिकेशन कर दो। वेरिफिकेशन के लास्ट में एक आपके पास ऑप्शन आता है, विकल्प आता है, जिसके तहत आपको क्या करना होता है कि शिफ्टेड अदर स्टेट, मतलब अन्य जगह पर शिफ्ट हो गए हैं, तो वहाँ पर आपके अगर आप उस पर क्लिक करते हो तो आपको पास में एक अपने सात नंबर फॉर्म भर के रखना और उस सात नंबर फॉर्म को आपको उसको पीडीएफ बना के अपलोड करना पड़ता है। जैसे आप उसको अपलोड करोगे तो वो फॉर्म आप आसानी से उसको सबमिट कर पाओ पाओगे। अगर ऐसा कर लेते हो तो वो नाम आपकी मतदाता सूची से हट जाएगा और आपके पास उसका एक प्रूफ हो जाएगा कि हमने ये सात नंबर फॉर्म भर लिया। अब दूसरी बात रहती है कि अगर कोई व्यक्ति जिसकी मृत्यु हो गई, अब जैसे किसी की मृत्यु हो गई उसको आप वेरीफाई तो नहीं कर सकते, वेरीफाई नहीं कर सकते तो आपको जब अंत में जब ये मतदाता सत्यापन कार्यक्रम पूर्ण हो जाएगा तो उस समय आपसे रिपोर्ट मांगेंगे। तो रिपोर्ट के दौरान आपको बताना होगा कि ये जैसे कि आपकी, जैसे मैं इसी में बताता हूँ कि इस मतदाता सूची में छह सौ और चौंतीस नाम है, छह सौ चौंतीस में से अभी तक छह सौ नौ नामों का वेरिफिकेशन हो गया है और कुछ नामों का वेरिफिकेशन इसलिए नहीं हो पाया है कि वो यहाँ पर रहते नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हमें या तो शिफ्टेड कर सकते हैं या फिर क्या हो सकता है कि सात नंबर फॉर्म भर के अगर कोई ऑब्जेक्ट करने वाला हो, ऑब्जेक्शन करने वाला हो, उस स्थिति में आप सात नंबर फॉर्म भर के ईआरओ कार्यालय में जमा करवा सकते हो। और इसके अलावा एक और कंडीशन रहती है कि कुछ नाम ऐसे होते हैं जो दो विधानसभा क्षेत्र में जुड़े हुए होते हैं। जैसे कि हम बात करें बाड़मेर की, तो कुछ नाम ऐसे हैं जो बाड़मेर विधानसभा क्षेत्र में भी है और वो के वो सेम नाम शिव विधानसभा क्षेत्र में भी है। और उस स्थिति में आपको क्या करना है, इसकी सूचना एक सूची बना के आप ईआरओ कार्यालय में अवश्य दे दें। अगर आप उसका वेरिफिकेशन करते हो तो भी दें, अगर नहीं करते हो तो भी दें, क्योंकि वेरिफिकेशन उनका एक जगह पर होगा। ऐसी स्थिति में क्या होगा कि आपने भी वेरिफिकेशन कर दिया और दूसरे भी विधानसभा वाले दूसरे विधानसभा क्षेत्र वाले ने भी अगर उसका वेरिफिकेशन कर दिया तो उसकी दोहरी एंट्री हो जाएगी, जिससे वो पकड़ में आ जाएगा। इससे अच्छा यही है कि पहले इसकी सूचना आप अपने ईआरओ कार्यालय में दें। ईआरओ कार्यालय एसडीएम कार्यालय होता है, एसडीएम होता है ईआरओ के रूप में कार्य करता है, ठीक है ना। उस स्थिति में आपको क्या करना है, ईआरओ कार्यालय में इसकी सूचना अवश्य दे देनी। अगर आप सूचना नहीं देते हो तो ये आ, मतलब आ, कानूनी तौर पर भी अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी व्यक्ति का अगर दो स्थान पर मतदा मतदाता सूची में नाम है तो उस स्थिति में वो एक गैर कानूनी होता है। और ये जो मतदान मतदाता सत्यापन कार्यक्रम चलाया जा रहा है, इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि किसी भी मतदाता का नाम किसी भी एक मतदाता सूची में या किसी भी एक विधानसभा क्षेत्र में ही हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में आप ये कंफर्म कर लें कि कुछ वास्तव में कहीं कहीं होते हैं। हमारे यहाँ पे जैसे इस भाग संख्या में भी कुछ मतदाता ऐसे हैं जो अब इस भाग संख्या में नहीं रहते हैं और अन्य स्थान पर रहते हैं, तो ऐसी स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि उनका नाम आप मतदाता सूची में या तो हटवा दीजिए। अगर कोई ऑब्जेक्शन करने वाला है तो उस स्थिति में वो ऑब्जेक्शन करके फॉर्म दे देगा आपको और आप उसको ईआरओ कार्यालय में दे दोगे। अगर कोई ऑब्जेक्शन करने वाला नहीं है तो उसकी एक सूची बना लीजिए, उनके एपिक नंबर लिख लीजिए और वहाँ से पता कर लीजिए कि उनका नाम कहाँ पर है। तो उस उनकी अगर आपके पास सूचना हो तो वो भी भर दीजिए और अपने ईआरओ कार्यालय में संपर्क करके वहाँ पर आप जमा करवा दीजिए, ताकि उनके ध्यान में ये जानकारी रहनी चाहिए कि वास्तव में कुछ ऐसे मतदाता भी है जो इस प्रकार से दोहरे रूप में उसका लाभ उठा रहे हैं। ठीक है, अब ये बात रहती है कि अगर किसी की मृत्यु हो गई तो मृत्यु की स्थिति में आप क्या करोगे, उसका वेरिफिकेशन नहीं कर सकते हो। वेरिफिकेशन नहीं करना है आपको, जितने की जितने मतदाताओं की मृत्यु हो गई उनका वेरिफिकेशन नहीं करना है, उसके सात नंबर फॉर्म भरने ऑफलाइन, जिसके लिए आप बीएलओ की हैसियत से भी उसको आप स्वयं भी भर सकते हो ऑब्जेक्शन करता। उस स्थिति में आप क्या करोगे, उस सात नंबर फॉर्म को आप ईआरओ कार्यालय में जमा करवा दोगे, जिससे कि वो आसानी से उसका नाम वहां से हटा देंगे। क्योंकि उनका आप अगर सत्यापन कर लोगे तो वो सूची में नाम भी सत्यापन भी हो जाएगा, और सत्यापन आपको बिल्कुल भी उनका नहीं करना है, लेकिन जो शिफ्टेड है उनका आप सत्यापन कर सकते हो। सत्यापन के अंत में आपसे एक फॉर्म भरा जाता है, वो सात नंबर फॉर्म वहाँ पर आप सबमिट कर लीजिए, ताकि वहाँ से वो नाम हट जाएगा। तो ये था आप सबकी डिमांड पर ये वीडियो। आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन होने की आवश्यकता नहीं है, आप बेफिक्र होकर काम करते दीजिए। और किसी भी प्रकार की अगर आपको Blo hybridApp से संबंधित कोई समस्या आती है तो आप निश्चिंत होकर हमें पूछ सकते हो, जहां तक हो सकता है हम आपकी हेल्प करेंगे। धन्यवाद।